हाय दोस्तों, welcome to my channel. मेरा नाम है Siddharth Bhimani. दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि मैं कौन से कौन से क्रेडिट कार्ड यूज़ करता हूं और क्या पर्पस के लिए उसको यूज़ करता हूं। दोस्तों मेरे पास टोटल 9 क्रेडिट कार्ड्स है। मैंने स्क्रीन पे उसकी लिस्ट डाली हुई है, आप पॉज करके देख सकते हैं। बट फास्ट फास्ट मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि वो 9 कौन से कौन से है। सबसे पहले तो मेरे पास HDFC regalia है, अमेरिकन एक्सप्रेस का प्लेटिनियम ट्रैवल कार्ड है, Amex gold card है। उसके बाद मेरे पास है SBI elite, Amazon ICICI pay, RBL Zomato credit card है, फिर Citi bank premier miles card है, Citi bank Indian oil card है और अभी जस्ट ऐड हुआ है HDFC infinia credit card. तो टोटल मेरे पास 9 क्रेडिट कार्ड्स है और ये सारे के सारे क्रेडिट कार्ड्स मैं अलग अलग पर्पस के लिए यूज़ करता हूँ और सारे के सारे अच्छे से यूज़ करता हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में वन बाय वन आपको मैं बताता हूँ कि कौन से क्रेडिट कार्ड मैं क्या पर्पस के लिए यूज़ करता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले तो मेरे जो डेली क्रेडिट कार्ड्स है वो कुछ वीडियोस के पहले मैंने अपने एक मिनिमलिस्टिक वॉलेट के बारे में एक वीडियो डाला था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि मेरा जो जाड़ा वाला वॉलेट है वो मैंने अभी यूज़ करना बंद कर दिया है। तो मैं अभी एक ही क्रेडिट कार्ड रखता हूँ वॉलेट में और वो डेली क्रेडिट कार्ड है मेरा RBL Zomato credit card. आप देख सकते हैं ये है RBL Zomato credit card. पहले दोस्तों मैं यूज़ करता था HDFC regalia everyday use के लिए, बट मैं अभी RBL Zomato use करता हूँ। दो रीजंस है। पहली बात तो मैं एवरीडे हमारे जो नियर बाय स्पोर्ट्स क्लब है उधर पे जाता हूँ और फिर उधर पे हम लोग नाश्ता करते हैं, तो उसके लिए जो बिल भरना रहता है वो मैं RBL Zomato से भरता हूँ क्योंकि मुझे 5% कैशबैक मिलता है। और एक कार्ड जब मैं बाहर जाता हूँ किधर भी तो मैं Amex का प्लेटिनियम ट्रैवल कार्ड हमेशा साथ में रखता हूँ। अब Amex का प्लेटिनियम ट्रैवल कार्ड इसके लिए साथ में रखता हूँ क्योंकि उस पर 4 लाख की अगर हम स्पेंडिंग करते हैं तो 10,000 का ताज का वाउचर मिलता है। तो ये है मेरे डेली 2 क्रेडिट कार्ड जो हमेशा साथ में रहते हैं, एक जेब में रहता है और एक वॉलेट में रहता है। अब दोस्तों आगे मैं आपको बताता हूँ कि और दूसरे दूसरे क्रेडिट कार्ड मैं किसके लिए यूज़ करता हूँ। दूसरा है दोस्तों अमेजॉन पे ICICI card. ये मैंने मेरे वाइफ के अमेजॉन के अकाउंट से लिंक किया हुआ है और इसमें मैंने मोबाइल नंबर भी मेरे वाइफ का ही डाल दिया है। तो ये भले ही कार्ड मेरे नाम पे है, मैंने इसको अपने वाइफ को दे के रखा हुआ है। अब कोई भी शॉपिंग अमेजॉन पे वो जब करती है या फिर ग्रोसरीज हम अमेजॉन फ्रेश से या बिग बास्केट से लेते हैं या मेरी डॉटर की जो परचेसिंग है उनकी टॉयलेटरीज हो गई, डॉटर का डायपर्स वगैरह हो गया, क्लोथ्स हो गया, शूज़ हो गया, ये जो भी ऑनलाइन परचेसिंग है ये सारी की सारी हम अमेज़ॉन पे से करते हैं। उसमें मैं बहुत ज़्यादा कैशबैक वगैरह का कैलकुलेशन नहीं करता हूँ, ठीक है। जो अमेज़ॉन से लिया उस पर 5% मिल जाता है, जो बाकियों से लिया उस पर जो उसके मिनिमम परसेंटेज है वो मिल जाते हैं। बट ये बेसिकली एक कन्वीनियंस के लिए मैंने अपनी वाइफ को दिया हुआ है ताकि हर बार उसको मेरे से OTP लेने की ज़रूरत ना पड़े। तो ये दूसरा मैंने अमेज़ॉन ICICI पे कार्ड बोल रहा हूँ। तीसरा दोस्तों, मैं बेसिकली 4 लाख रुपया जब तक साल का स्पेंड नहीं होता है तब तक मैं Amex plate charge card ही यूज़ करता हूँ। तो उसमें मेरा LIC के इंश्योरेंस हो गए, मतलब LIC का प्रीमियम हो गया, उसके बाद अपना जो भी मेडिक्लेम के प्रीमियम हो गए और उसके बाद जो कार के इंश्योरेंस हो गए, ये सारा का सारा मैं उसमें से पे करता हूँ। और प्लस कोई भी 10,000 के ऊपर का ऐसा कोई परचेसिंग हुआ तो वो मैं ये Amex plate charge card से करता हूँ। बेसिकली जैसे ही मेरी 4 लाख की स्पेंडिंग इसमें ख़त्म होती है तो मैं ये कार्ड को यूज़ करना स्टॉप कर देता हूँ। तो अब तक दोस्तों मैंने आपको बताया मेरा daily card RBL Zomato, Amazon ICICI पे मैं किसके लिए यूज़ करता हूँ और Amex plate charge. दोस्तों अब आ गया मेरा चौथा कार्ड जो मेरा फेवरेट कार्ड है, वो है Amex gold charge card. तो दोस्तों हमारे जितने भी बिल्स हैं, टेलीफोन, लाइट, गैस, मोबाइल, मतलब जो भी हमारे जो यूटिलिटी बिल्स है, ये सारे के सारे मैं Amex gold charge से भरता हूँ। ये क्यों दोस्तों? Amex gold charge जो है ये 5x reward points देता है अगर मैं अमेज़ॉन से कुछ भी शॉपिंग करता हूँ। तो मैं अमेज़ॉन की जो गिफ्ट वाउचर है, Amex के वेबसाइट पे जाके अमेज़ॉन की गिफ्ट वाउचर खरीदता हूँ, वो 5,000 की भी मिलती है, 2,000 की भी मिलती है, 1,000 की भी मिलती है। तो मेरे जो यूटिलिटी बिल्स है वो करीब करीब महीने के 10,000 के आसपास हो जाते हैं, तो 10,000 के ऊपर ही होते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, Amex के वेबसाइट पे जाके गोल्ड चार्ज कार्ड के थ्रू मैं 5x points लेता हूँ और उसको फिर वो जो गिफ्ट कार्ड है उसको अमेज़ॉन पे पे ऐड गिफ्ट कार्ड करके वो पैसा ऐड कर देता हूँ। अगर आप अमेज़ॉन पे वॉलेट लोड कर रहे हैं तो आप खाली 10,000 तक का कर सकते हैं महीने का, बट आप गिफ्ट कार्ड के थ्रू कितना भी कर सकते हैं। तो ये बेसिकली इसमें मेरे दो फायदे, एक तो मुझे 5x points मिल जाते हैं और दूसरा हज़ार हज़ार की जो लिमिट है, अगर आप 6 बार करते हैं गोल्ड चार्ज कार्ड पे तो आपको महीने का 1000 पॉइंट्स मिलता है। तो ये मेरा जो है वो ये रूटीन सेट हो गया है। मंथ एंड अभी देखो आज 30 तारीख है, आज मैं अमेज़ॉन के 4-5 गिफ्ट वाउचर ले लूँगा और फिर मैं उसको टॉपअप करूँगा और फिर मैं अपने बिल भरते जाऊंगा। तो दोस्तों अभी तक मैंने आपको बता दिया मेरे 4 क्रेडिट कार्ड जो मैं यूज़ करता हूँ। उसके बाद HDFC regalia.
अभी तक HDFC regalia use करता था, बट अभी आगे से HDFC infinia use करूंगा, क्योंकि रिगालिया के मैंने सारे पॉइंट्स भी अभी मेरे रिडीम कर दिए हैं और वो लाइफ टाइम फ्री है, तो उसके मुझे फ़ीस भी नहीं भरनी है। तो HDFC infinia अभी मैंने जैसे अनबॉक्सिंग में भी डाला हुआ है। बेसिकली मैं HDFC का जो क्रेडिट कार्ड है वो फ्यूल्स के लिए यूज़ करता था, क्योंकि एक तो उसमें फ्यूल सरचार्ज भी नहीं लगता और वो एक कार्ड है जिसमें फ्यूल के ऊपर भी पॉइंट्स मिलते हैं। तो अभी से मैं HDFC infinia use करूंगा उसके लिए। दूसरा दोस्तों, 4 लाख जैसे स्पेंड हो जाता है मेरा Amex पे, आगे की जो भी स्पेंडिंग होती है 4 लाख से ज़्यादा ही होती है पूरे साल की, तो आगे की जो भी स्पेंडिंग होती है वो मैं अभी इन्फिनिया से करता हूँ। लास्ट ईयर तक मैंने रिगालिया से की हुई थी। उसके बाद दोस्तों आ जाता है SBI elite. ये एक कार्ड है जो मुझे एक्चुअली नहीं पसंद, मैंने फर्स्ट ईयर के लिए लिया था क्योंकि 5,000 रुपये के अगेंस्ट 5,000 का गिफ्ट वाउचर मिल रहा था। बट अभी सेकेंड ईयर मैंने मुझे SBI वालों ने बोला कि आपका मार्च एंड में एक्सपायर होगा, बट वो फेब्रुअरी एंड में ही एक्सपायर हो गया था और उन्होंने मुझे चार्ज लगा दिया था। तो शायद मैं एक और साल इसको कंटिन्यू करने की सोच रहा हूँ। SBI elite basically खाली मूवीज़ के लिए मैं यूज़ करता हूँ। अगर मैं मूवीज़ के लिए नहीं गया तो मेरा भाई यूज़ कर लेता है, तो SBI elite उसके लिए यूज़ करते हैं हम। बचे लास्ट दो, सिटी बैंक प्रीमियर माइल्स और सिटी बैंक इंडियन ऑयल। दोस्तों Citi bank premier miles card मैंने इसी के लिए रखा है क्योंकि उसमें 55,000 पॉइंट्स है मेरे पास जो मुझे रिडीम करने हैं। बट मेरा ऐसा कोई अभी फ़िलहाल ओकेजन आ ही नहीं रहा है जिसमें मैं उसको रिडीम करूँ फ़्लाइट में। दोस्तों फ़्लाइट में क्या होता है, हम रिडीम करते हैं तो फिर कैंसलेबल नहीं मिलती है, वो ऑप्शंस नहीं मिलता है, तो कहीं ना कहीं वो डिले होते जा रहा है। बट अभी मैं सोच रहा हूँ कि उसको डीवैल्यू करके अमेजोन में 55,000 पॉइंट्स को अमेजोन में कन्वर्ट करके वो कार्ड क्लोज कर दूंगा। प्लस सिटी बैंक की अच्छी खासी ऑफर्स चलती रहती है, तो मैंने वो कार्ड रखे हुए हैं दोनों। बट ये जैसे ही प्रीमियर माइल्स कार्ड मेरा यूज़ हो जाएगा, पॉइंट्स यूज़ हो जाएंगे, मैं प्रीमियर माइल्स बंद कर देने वाला हूँ और सिटी बैंक का इंडियन ऑयल कार्ड रखूँगा। 5-6 महीना और रुकूंगा क्योंकि शायद अभी सिटी बैंक और एक्सिस, मतलब एक्सिस सिटी बैंक का इंडिया ऑपरेशंस पूरा खरीदने वाला है, तो जैसे ही वो खरीदेगा तो क्या होने वाला है, कौन सा कार्ड इसके बदले हमको मिलेगा या यही लाइन ऑफ कार्ड्स आगे चलते जाएंगे, वो जस्ट एक एक्सपीरियंस करने के लिए मैंने ये रखा हुआ है। तो दोस्तों अभी तक मैंने आपको मेरे सारे के सारे क्रेडिट कार्ड्स क्यों यूज़ करता हूँ और कैसे यूज़ करता हूँ मैंने आपको बता दिए हैं। अगर आपको लग रहा है कि मैं कोई गलती कर रहा हूँ या कोई और वे से अच्छा क्रेडिट कार्ड यूज़ कर सकता हूँ तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिए। फ़िलहाल मैं कुछ कार्ड्स क्लोज भी करने के चक्कर में हूँ, but due to some reason मैंने आपको जैसे बताया वो मैं क्लोज़ नहीं कर पा रहा हूँ, बट नेक्स्ट मैं जो क्लोज़ करने वाला हूँ सिटी बैंक का एक कार्ड और SBI elite मैं क्लोज़ कर देने वाला हूँ। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करिए और प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Bye bye, thank you.